हेगा इस Firebolt की तरब से उनके एक और नई स्मार्ट वाच लॉंज होने वाली है मार्केट के अंदर जिसका नाम होने वाला है Firebolt Hulk स्मार्ट वाच तो दोस्तो वीडियो के अंदर हम बात करेंगे क्या यह अपने नाम की तरह वाच खड़ी उतरती है अपने Specifications और Features के सामने या फिर यह स्मार्ट वाच बस फुसी निकल जाती है इनकी बागी कुछ और अधर स्मार्ट वाच की तरफ से तो दोस्तो मेक शूर आप पूरी वीडियो को एंड तक देखना वीडियो में बात करेंगे तो मेक शूर आप इस चैनल को जड़ों से सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तो पिना किसी टाइम वेस्ट करें बढ़ते हैं फटाफट से आपकी वीडियो की तरह दोस्तो सबसे पहले बात कर लें तयार इसके डिजाइन के वारे में तो डिजाइन वही आपको 368 x 448 का pixel resolution देखने के मिलता है और यहीं नहीं आपर आपको 550 nits की brightness भी देखने के मिलते है तो यानि कि आप कितनी भी कैरी धूप में निकल जाना यहाँ पर आपको देखने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी तो overall बात करें डिस्पले आपको एकदम बहुती प्यारी डिस्पले और सबकी चहिती डिस्पले यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है तो आप call को dial कर सकते है और receive कर सकते है और call के थुरू ही अपने किसी भी दोस्ते या फ्रेंड से directly बात कर सकते हो बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको sports mode की तो यहाँ पर आपको 100 से भी जादा different sports mode देखने के मिलते हैं तो आपको जो भी sports mode चाहिए आप चाहे volleyball खिलते हो, cricket खिलते हो, badminton खिलते हो सभी तरीके के यहाँ पर आपको sports mode देखने मिलते हैं multiple watch faces यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे आपकी smart watch के अंदर और यहाँ पर दोस्तों जो एक चीज मुझे थोड़ा सा disappointment कर रही है फिर थोड़ी खटक रही है वो है इसका battery backup company claim परती है तो यहाँ पर आपको normal days पर 4 to 6 days का battery backup मिलेगा तो आप heavy uses पर समझ सकते हो 2 से 3 days का ही battery backup देखने के मिलेगा और calling पर तो आपको केवल और केवल एक दिन का battery backup ही देखने के लिए मिलेगा तो watch के features के साब से definitely battery backup minimum to minimum 4 to 7 days का या फिर 5 to 7 days का तो होना ही चाहिए था इस से कम यार क्या ही smart watch के अंदर battery backup लोगे फिर बार बार उसे charge करना पड़ता है और दोस्तो बाकी कुछ और features की बात करें तो यहाँ पर आपको camera control, music control, smart notifications का option देखने के लिए मिलता है सिर्फ यह splash और dust proof यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती है अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी price की क्या इस price में आपको यह वाली smart हो चलेनी चाहिए तो price इसकी होने वाली है best amoled panel plus calling smart watch यहाँ पर देखने मिलती है, multiple sports mode है, multiple health features है, multiple watch faces है, मतलब सभी चीज आपको देखने के लिए मिलती है बस जो एक चीज जो थोड़ी सी disappointment कर रही है, फिर थोड़ा सा आपका breaker बनने की से लेते time वो है इसका battery backup तो मैं अगर आपको directly one word या फिर मैं छोटी सी line में आपको कहूँ, battery backup से दिक्कत नहीं है, बार बार चार्ज कर सकते हो, तो बिना देखे इस watch को purchase कर लेना, बट अगर battery backup चाहिए, तो यह watch आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है boss तो दोस्तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना है था, अगर आपके लिए वीडियो थोड़ी सी भी helpful हो या फिर थोड़ी सी भी अच्छी लगे हो तो जरूर से like करना, share करना अपने दोस्तों तक और दोस्तो ऐसी channel पर content देखना चाहते हो और पसंद है, तो जरूर से इ ऐसी मज़ेदार अगली वीडियो में जब तक के लिए, बाई बाई